हेलो इवरीवान व्लिकम ऑन टो बात करनगे से बाने संब्लोग के बार हम आप हमारे पर ऊंप की अर्य होता है हम समय पारे यह बंडी अर दूसरी आई है कि told hmm आट इश्टर ओक्रलंतर तीसरा अर्य तह स्थथा मल्ति- 不ण अर्य आउंद्भश ज्याग्द आर्य एक एक करके इन सब चीज़ सब पर बात कर लिते हैं पहले एरे क्या होता है अब एरे क्या होता है collection of box होता है इस टाइक से boxes बने होंगे और वो एक साथ जोड़े होंगे यह बात याद रखना है continuous space में होते हैं एक साथ आप एक बर ही define कर दोगे कि आपको इतना जगा चीए आपको उतना जगा इस format में मिल जाएगा और इसका indexing होता है आपका 0 से start और अगर total आपका size n है यह नहीं इसका last index होगा n-1 योगा 1,2 and so on इसमें आपका हर एक index रहेगा तो इसको बनाते कैसे है आपका array बनाने का तरीका एक यह है int a equals to new int bracket में 4 एक यह तरीका है यह वाले bracket जिसमें 4 लिखा है मैंने इसमें आपका size आएगा अगर आपका size आप user से ले जाओ तो इसको आप n में store कर आओगे जब n में store कर आओगे तो वो n यहाँ पर रख देना अब इसको इससे इसको ऐसे भी लिख सकता है int a int b equals to new int चार अब यह होगी declare करने की बात कि आप array को कैसे declare कर रहे हो हम बात करते हैं कि array को कैसे आप define कर रहे हो तो आप लिखो declare कैसे कर रहे है तो आप लिखो a 0 equals to 1 फिर a 1 equals to 2 फिर a 3 equals to 3 sorry a 2 equals to 3, a 3 equals to 4 अब यह array initialize होगा है आप इसको चाहो तो प्रिंट करवा के देख सकता हूं तो इस आउट यह 0 अगर हम प्रिंट कर रहा है तो हमारा वन प्रिंट हो गया अब हमें 3 प्रिंट कर रहना है तो यह 4 प्रिंट कर दिया अब अगर वहीं आप इसको 5 डाल दो तो यहां पर error आ जाएगा यानि कि इंडेक्स बाहर चला गया इंडेक्स 5 एक्जिस्ट ही नहीं करता क्योंकि इसका इसका जो maximum index जहां तक जा सकता है वह 3 है यानि length जिसका 4 है यह देखो फॉर length 4 अब बात करते है कि इसको और कैसे initialize कर सकता है एक तरीका आपका यह है इसको comment कर देता है अब दूसरा तरीका यह है कि आप ऐसे बना लो न्यू इंट करके और उसके पर एस कर्ड़ी प्रेशस के अंदर आप इसके सारे values पॉट कर दो 1,2,3,4 यह भी सेम गाम करेगा इसको और कैसे initialize कर सकते हैं तो एक तरीका यह है इसको ऐसे भी रन कर सकता है पर यह जो आप खुद से declare कर रहे हो ना ऐसे कर्डिव रेकेट में आप तभी कर सकते हो जो आपको पूरा का पूरा array आपको खुद से बनाना हो मतलब हर एक array का जो value है वो आपको पता हो पर अगर आप user से input ले रहे हो तो फिर आपको लूप लगा कि यह input में लेना पड़ेगा वो देख लेते कैसे लेंगे scanner sc equals to new scanner system dot in अब आप एक काम बरो अब पहले मैं लूप लागाता हूं for int i equals to 0, i should be less than 4, i less plus then a of i यानि कोई index पे equals to sc dot next int तो अब यह initialize होगी अब इसको check कैसे करें मैं काम करता हूं मैं पूरा का पूरा एरे प्रिंट करा लूँँगा तो वो कराने के लिए कैसे करेंगे array stot to string को मैं चेंज कर लेता हूं और नहीं अईरर देगा इसका पहसे लिख लो प्रिंट करने का अगर आपको इस फॉर्मैट में प्रिंट करने पहले में एक बारे में प्रिंट कर देगा आप याद कर सकते हो यह यह अब इसको प्रिंट कर दिया है अब इसके उपर आप और भी फंक्शन्स पर्फॉर्म कर सकते हूं आगे देखेंगे अब इसको प्रिंट करने का एक और तरीका भी है आप क्या करों कि लूप लगाओ एक और सेम ऐसे लूप लगा सकते हूं और उसके बाद आप लिखो इस आउट ए ओफ आई प्लस पेस इसको आप इस तरीके से भी प्रिंट करा सकते हूं अब इसका एक और तरीका आप एक इंट आई कर लो और फॉर इच में यह लगा के एरे पास कर दो मतलब को नों लागा के एरे कर दो तो यह क्या करेगा इसका मतलब है फॉर इच एलिमेंट आई इन एरे ए वेर आई इस एन इंटीजर इसको आप रन कर लो और शॉरी एक अला तो गया कि आई अब आप करो वान टू थरी फाइफ तो यह प्रिंट हो गया है अब हम बात कर लिते हैं कि मैं टूड़ आ रहे वारे उसके पहले यह बात बता दूं कि यह वाला जो तरीका भी मैंने बताए इसको एन्हांस फॉर लूप कहते हैं या फॉर इस लूप कहता है दोनों से कुछ भी कह सकते हैं अब टूड़ी आरे के लिए आप क्या करो सेम ऐसे इंट ए इंट ए फिर वापस यह फॉस्टू नियू फॉस्टू नियू विंट टू थ्री अब आपने ऐसे ले लिया इसको आज इस रहन देता है अब इसको यूजर से इंट लेने के लिए आप क्या करो तो यह वाला जो पहला है यह आपका बताता है नंबर अफ रोज और यह वाला बताता है नंबर ओफ कॉलंस यानि यह को गया और यह को लम हो थ्री वाला कॉलम हो गया तो उसके बाद क्या करेंगे आप लिख लो से साउट इसमें आप ए आई पास कर दो और उसके पहले आप यह वाला लूप लागा तो तो इसको आप रन कर लो एक से वान टू थ्री पोर फाइफ सिक्स तो यह आपका एरे हो गया टूडी एरे यह यह यानि मैट्रिक फॉर्मैट में अब इसके थुरू आप बहुत सारे मैट्रिक के फॉंक्शन कर सकतो जैसे अडिशन सब्ट्रैक्शन अब आती है बात जैक डैरे के बारे में उसके पहले इसमें भी फॉर इस लूप का मैं कॉंसेप्ट देख लेता है इन्हें फॉर इस कैसे लगया फॉर इंट आई इस सब्सक्राइब कर देख को अप्लिक बदाब आई लाक्शक्राइब घ क aren't the इस out अब इसको रॉन कर लेते हैं बाने लिखा 1 2 3 4 5 6 तो यह आपका आरे प्रिंट हो गया अब इसका मतलब क्या है यह एरे टूडी है तो सबसे पहली बारी हम खाली एक पार्ट को ट्रावर्स कर सकते हैं पहला पार्ट क्या होगा जो इसका 1d array यानि number of rows वाला तो हमने उसको यूस किया उसके बाद क्या किया हमने हर एक रो में कितने कॉलम बन रहे तो उसके लिए एलिमेंट को जे माना और वो हमने इस पहले वाले आरे इसको हमने एक वाले आरे माना इसको हमने एक एरे मानानnde अकोर्डिंग टू आप वह तेरह किसा philanthrop लिए यहोग्ली आपका बात टूडी आइरे के बारे अब हम एक और चीज कर सकते हैं कि इसको इनिश्लाइज करने के लिए हम ऐसे भी कर सकते हैं इसको तो ऐसे रहान देता हैं में इसको हटाके अगर हम खुद से बना रहे हैं तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं f equal to इसके बाद क्या होगा one, two, three फिर कॉमा फोर फाइव सेक्स हमने इसको ऐसे बनाया और इसको ऐसे कर दिया अब जैक डैरे की बात करते है जैक डैरे क्या होता है कि नंबर ओफ कॉलम्स हर एक रो में सेम नहीं होंगे एक एक एरे आपका ऐसे है वन टू त्री पोर फाइफ जैक सेवन एट नाई ये एक एरे आपका ये है अब आप ये कैसे बनाओ उसके लिए तरीका एक तो ये है कि इंट ए इक्वल्स तू चीदा ऐसे बनादो वन टू थी कॉमा पोर फाइफ कॉमा चॉन्ट्रोल जट पोर फाइफ एक तरीका पर ये है तरीका आपका ये है और हम यही फॉर इच वाला चीज कॉपी कर लाता है इसको प्रिंट करा लो तो यह हमारा आरे प्रिंट हो गया पर अगर हमें यूजर से इंपूट लेना तो हम क्या करें तो उसके लिए एक तरीका बताता हूँ कि आप बना लो इंट है एए इकोस्टो नियू इंट थ्री और दूसरा वाला पार्ट खाली छोड़ दो क्यों अगर आप इसमें मैंशन कर दोगे कि आपकों यहां पे चार चीए तो क्या होगा वो यह समझेगा कि आपको इस सेकेंड रो में भी चार एलिमेंट चीए और फर्स्ट रो में भी चार एलिमेंट चीए जबकि ऐसा टू निया है आपको थर्ड रो में चार एलिमेंट चीए तो ये एक fixed area आपको constant size का बना देगा वहीं अगर आप चाहो कि हर एक row का अलग अलग size हो तो आप ऐसे कर सकते हो फिर a0 equals to new int 3 फिर आप लिखो a1 equals to new int 2 and a2 equals to new int 4 इस तरीके से आप arrays को बना सकते हो यह array को ऐसे jacked array को ऐसे declare कर सकते हो फिर आप normal normal for loop लगा के आप हर एक value input कर लो और store करके print कर वाल अब मैं आपको एक homework देने चाहूंगा आप खली try करो आपको मैंने मैंने आपको दो array दिया है two-dimensional array one two three four five six और एक array है आपका seven eight nine ten eleven twelve अब आपको इन दोनों को multiply करके इसका answer print करना है अब आपको matrix multiplication का concept पता होगा आपने 10 11 12 में पढ़ा होगा और अगर नहीं पता तो एक बार गूगल कर लेना कि आपका जो array है वो user से input होगा और number of rows और number of columns भी आप user से input लोगे इसका solution में आपको अगले class में बता दूंगा अगर आपसे नहीं होगा तो पर try करना आपका concept better होगा बाकी मिलते है next video में अब तो ये एक main topic आगया है RS इसके ओपर मैं आपको daily कुछ ना कुछ हो assignment देता रहूंगा और भी आगे अच्छे topics है RS से related जैसे binary search हुआ sorting algorithms हो गए ये सब के बारे मैं पढ़ेंगे और इनसे related question करेंगे बाए बाए